देखिए, चुनाव के बाद जो हारे गुए प्रचाशे है रहा होते हैं, महस्पागे प्रचाशे हैं, उनने सीद है आरोप आपके परिवार के लगा है, देखिए, चुनाव होता है, कोई जीता है, कोई हारता है अगर हम हार जाएं, तो मेरा मानना है, कि हमें उसको जब्त करना चाहिए, और जीत जाएं, तो जैसे कहते हैं, अपने उबराना नहीं चाहिए मैं भी साथ चुदाओं जीतने के बाद, पिश्रा चुदाओं, श्री राहुल सिंग से 790 वोट से हार गया हाला कि मेरे पास तो बताने को वैत कारण भी है, कि आधरनी डाक्टर रमकृष्ट जी कुस्मरिया खड़े हो गया, हमारे सांसत रहे हैं पांच बार, और उनको ग्यारा सो से जादा वोट मिल गया, और मैं 790 वोट से हार गया परंतु मैंने तब भी किसी को इसके लिए नहीं कहा, मैंने अपनी हार स्विकार की और बस कहा कि वही जनता की सेवा करते रहें, करते रहेंगे आज फिर ये चुनाव हुआ, भारती जनता पार्टी ने श्री राहुल लोधी को केंडिडेट बनाया, केंडिडेट बनाने के बाद चुनाव हुआ, चुनाव में जन मानस पूरी तरह से उनके व्रोध में था और ये कह देने से, के ये स्टार प्रचारक रहे हैं, और मंत्री रहे हैं और ये अपना वाड हार गए, जाम हम शहर में कोई वाड जीते ही नहीं हैं, देहात में भी हारे हैं सत्रा हजार की हार कोई हार होती है, कोई हरा नहीं सकता है, दो पांस्तो हजार वोट से तो समझ में आता है, सत्रा हजार वोट से अगर कोई हरा सकता है, तो सरफ जनता हरा सकती है, जनता खिलाफ थी, जनता भारती जनता वाड़ी के खिलाफ नहीं थी, और तो भारती जनता पाड़ी के उमीद्वार के रूप में श्री रहुल लोधी जी के खिलाब थी संभध उनके दल बदल के कारण उनका जो डेड़ महने का देड़ साल का परफॉर्मेंस रहा है उसके कारण और भी जो भी कारण रहे होंगे इसके का अब भारती जंदा पाड़ी के तो बहुत न पूर्ग नगरबाली का अध्यक्ष महुद्या का भी घर है यहां सब के वाड़ों में हा रहे हैं जिसमें किसी एक को सोची समझी साजिश के तहत उन्होंने मेरा नाम लिया है उनको लगा के हो सकता है हम साफ टार्गेट हों किसी और के नाम लेने में तो उनको तकलीव भी होती है मेरा यह मानना है यह चुनाओ वो अपने खार्णों से हारे हैं और मुझे जो बात करना होगी मैं पार्टी के सामने अपनी बात रखूंगा और जिस तरीके से तीन माह पूर्व पार्टी में आये और एक हार बर्दास्त नहीं कर पाए और वह बड़ी हार बर्दास करने का कहने का वह नहीं छोड़ पाए और उन्हेंने आरूप लगा दिया ठीक है आरूप लगाना तो आसान है मुझे कोई कोई एक्स्प्लेडेशन नहीं देना है उन्हां किसी से सर्टिफिकेट लेने की जरूरत है मुझे पर यह ठीक बात नहीं है इस प्रकार से होना नहीं चाहिए और अगर होता है तो ठीक है अपना प्रणाम भुवतने के लिए तैयार रहे है नित्कासंधी कारवाई के नहीं प्रणाम भुवतने नहीं है